नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका और एक नई वीडियो में आज ऐसे टॉपिक के उपर हम बात करेंगे जो बहुत ही नेसेसरी है सीट बेल्स येस दोस्तों आज कल सीट बेल्स मेंडेडरी किया गया है गवर्मिन्ट के तरफ से भी एस फेस्टू कंप्लाइन के अंदर इस सीट बेल्स है और उसके साथ साथ आपको रिमांडर वर्रिंग लाइंस वह भी ऑप्शन देखने को मिलने आला है तो इसमें आज आपको मैं यहीं बताने हाला कि सीट बेल्स के से यूज करने का और वार्नियों लाइड और शांट कैसे काम करता है आपके पास वहर नहों य 45ड़ एमर्जेंसी में उसीड़ करता है आपको और आपचेतों पुश हो जाते हो विल्लेकर में जो तो आपको मालूम है मर्सेडिस कार थी बड़े साइरस मिस्त्री जो उनका अनफोर्शनेटली एक्सेंट हुआ था और उनकी देथ हुई थी तो यही रीजन था कि उन्होंने सीट बेल्ट नहीं पहने थे एवन दो उस रियर सीट में बेटे दे सीट बेल के से पहनने का मैं आपको दिखाऊंगा क पहले तो तो दोस्तों कि आजकल की गाडियों में थ्री पॉइंट सिट बेल्ट आती है लेकिन क्या आपको मालूम है कि थ्री पॉइंट सिट बेल्ट है उसका डेवलप किस ने किया है यह डेवलप किया है वह लोग के इंजिनियर निल्स बोली ने 1959 ने और यह पेटेंट लेकिन लोगों के सिफ्टी के लिए इन्होंने जो पेटेंट है वह सारे लोगों के लिए लाव कर दिया है यूज़ कर देंगे इसलिए आज हम सारे काडियों में थ्री पॉइंट सिट बेल्ट देखते है थ्री पोइंट बोले तो क्या फॉस्ट पॉइंट लें ओके यह अगर आप एस से लगाओ गए तो यह आ जाएगा वन तुट्रीटी इससे क्या होता है आपकी बॉडी नीचे का है वह भी इस्टिल रहता है और ऊपर का भी बॉडी स्टिल रहता है तो यूज कैसे करने का मैं आपको पता दू तो सबसे पहले तो क्या है यहां कुछ गाड़ सबसे पहले तो यहां से आपको फूश करना है और यूज करना है यहां से आपको पूश करना है यहां पर आपने बकल कर दिया तो देख सकते हैं कि इस तरह से seat belt मेरा लगने वाला है तो यहां शोल्डर से यह बेल्ट आएगा यहां पर आपको इस तरह से लगाना है इससे क्या होगा देखो एकसिदेंट में आप आगे नहीं जाओगे अभी आपको लग रहा होगा कि आगे जा रहा है लेकिन जब एकसिदेंट होता है तो इसमें आपको प्रिटेंशनर सीट बेल्स मिलते हैं इसका यह मतलब है कि गाड़ी का जो फोर्स है कितना इदर उदर फेकिन नहीं आपके बॉड्ड रहती है और यह उपर का सीट बल्ट यह बेल्ट होने के करना बड़ भाड़ी है दोस्तों वह फिक्स रहती है आगे चली में जाती है तो यह ऐसा पको पैसेंजर का भी मैं आपको बता दूँ इसी सेड बेल्स आपको यूज़ करना है तो चिलने बियर प passenger को और जो यहां पर बैटेगा ओके यह थर्ड वाले प्रसेंज को इसे टोटल आपको तीन सीड वेल्ट मिलेंगे तो जो यहां पर है अगर मैं driver के पीछे बैटोंगा तो मैं इस तरह से बैटूंगा मैरा जो राइट साइड का सीड वेल्ट है उसे मुझे यूजह करना है यहां पर बकल करने के लिए victim करना है अगर मैं छूंद करना है अगर नांट को L सीट बेल देख सकते हैं यहां पर बीच वाले पैसेंजर को यह सीट बेल दिया है इसे आपको यूज करना है इस तरह से ओके सिर्फ आपको दोस्तों ऐसा नहीं लगाना ओके राइट शोल्डर के उपर से सीट बेल आना चाहिए कोई भी हो रहे न दो जो भी सीट बेल और इस लागाने का ओप्शन और जो थर्ड है ओके यहां पर यहां पर आपको यहां यूज करना इस तरह से आपको सीट बेल यूज करना है दोस्तों फ्रंट रियर पैसेंजर के लिए तो दोस्तों अब बात करते है वर्निंग लाइत के बारे में और में आपको वर्निंग साउंड के बारे में तो जो वहर् Wanna है उसमें यह één प्रेंट के उस्षा सारे क्लत रहते हैं तो आपको टीन इलेक्रिकल यहां पर दिखा दो यहां पर यह थीन और दिखानी देनेवाar के लिए यहरे बीच सेके के लिए ल intercept Ern के लिए और आपको बश और के आपके पार अंप्राय दॉस्टे अजया बाथ दोस्तों सक्राइब करें यह स्क्षाल करोंगा तो कि यह इसक्स केंट तक इल्लुमिशनी करने में तो तो उसके बाद यह चले जाने वाले हैं कि देख सकते हैं आप यह तीने लाइट जो रियर पैसेंज की वह चले लेकिन ड्राइवर साइड का यह जो साइट है यह नहीं गया है मतलब इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर में आपको इलमेशन दिक्राएं वह सीडवेल का नहीं गया इसका यह रीजन है कि मैंने लाइट नहीं पहने ओके तो जैसे मैं सीडवेल लाइट लागा दूंगा दोस्तों तो वह लाइट हो चले जाएगे देख सकते हैं यहां पर दिखा चलू रहेगा मैं आपको बता दू अगर आप 20 के नीचे स्पीड में हो गाड़ी चला चलाएंगे हम ओके तब तक यह वर्निंग साउंड आपको सुना ही नहीं देने वाला कि क्लेट कि किलुमेटर पर आर के स्पीड के नीचे में दहूंगा तो कोई भी वर्निंग साउंड नहीं आपको सुना ही देने वाला लेकिन जैसी मैं बिसके स्पीड के ऊपर चला जाओंगा उके तो यह जो लाइट्स है ना दौस्तों वह लाइस यावर्निंग साउंड देने वाला है जैसे ही में seatbelt पहनूंगा ओके तो यह वर्निंग सांड भी जाएगा और आपकी वर्निंग लाइट है वो भी चली जाने वाली है तो यह तो बात हो गया driver and co driver के लिए लेकिन आपका rear passenger का कैसे अभी rear passenger का मैं आपको बदा दो तो जैसे दोस्तों इगनिशन आप दोगे तो जो rear passenger के lights है वो होते रहेंगे 6 seconds के अगर आपने seatbelt पहना है जो भी बंदे ने seatbelt पहना है उसकी lights चले जाएगे और बाकी के lights as it is रहेंगे वो illuminate होते रहेंगे next 70 seconds के लिए और इस case में अगर आप गाड़ी चलाते हो ओके एंड बिलो 20 km per hour के नीचे स्पीड है तो भी यह light 70 seconds के लिए चलते रहने वाले होते रहने वाले हैं लेकिन दोस्तों जैसे ही आप ओके तो इसमें एक glitch है बता दू जो passenger आप देख सकते राइट में दिखा दे उसने seatbelt नहीं पहना है और मैं गाड़ी अगर 20 km per hour speed के उपर ले जाओंगा तो यह warning light और warning sound है वो काम नहीं करता यह तब काम करने वाला है जब वो seatbelt fasten करेगा यह लगाएगा और अगर उसके बाद उसने निकाला और आपका गाड़ी का स्पीड मोर दें 20 km per hour है in that case only warning sound और warning light होते रहेंगे देख सकते यहां से लाइट चलेगे after 70 seconds ओके इवन दो पीछे के बंदेने राइट साट के बंदेने सीट बेल नहीं पहना है फिर भी वहां से वर्निंग लाइट चली गई है तो यह ग्लिच मुझे वर्ना में दिखाई दे रहा है मैंडेल में ऐसा कुछ लिखा ही नहीं है किदर पर कि अगर आप पहले आपको फास्टन करना है और देन अगर आप निकलते तो भी वर्निंग लाइट वर्निंग साउंड आपको सुना तो बंदल लगा दे आपका लाइट अब मैं इसे सीड वेल लगाने को बोल रहा हूं ओके और मैं इल्यूमिनेशन दे रहा हूं दूस्तों यहाँ देख सकते हैं यह लाइट चली जाएगे राइट सेड की आपके देखना गई इसका यह मतले वह उसने पहिना है और अब मैं गाड़ी स्टार्ट करूंगा ठीके और जैसी में गाड़ी का स्पीड बिलोग 20 किलमेटर पर आर्ट स्पीड रखूंगा तो यह लाइट है अपने आप चली जानी वाली है याद रखिए और और more than 20 km per hour speed रखोंगा और बंदे का right side passenger अगर वो seatbelt नहीं पहिना है तो यह warning light से वो 70 seconds 35 seconds तक illuminate होती रहेगी and 35 seconds warning sound है ना वो सुनाई देने वाला है तो मैं पहले speed बाड़ा देता हूँ और वो बंदे को बोलूँगा कि अपना seatbelt निकाल दे अपना seatbelt कि ओके दोस्तों warning light आ गई below 20 के स्पीड के नीचे 35 seconds तक वो लाइट रहने वाली है अगर मैं speed बाड़ा दूंगा 20 के उपर warning sound सुनाई देगा यह देख सकते हैं ओके एल में ठुत रहेगी blink होती रहेगी कौन सा परसन ने seatbelt नहीं पेना है और आपका साउंड सुनाई देने वाला है तो यह इस तरह से seatbelt warning lights warning sounds काम करते हैं वहरना में जो कि मैंने आपको बताया किस तरह से काम करते हैं तो यह ग्लीच लग रहा है मुझे परसनल लिमित दोस्तों ओके आपका जो warning light warning sound है वह बेसिक लिए अगर आपने seatbelt seatbelt के उपर बेटे हो और आपने seatbelt नहीं लगाया इन डाट केस आपका जो warning sound है वह सुनाई देना ही चाहिए लेकिन वहरना के केस में अशन नहीं हो रहा है वहरना के केस में क्या हो रहा है आपको पहले seatbelt लगा के बैटना बढ़ता है अगर आपने without seatbelt लगा के बैटा है गाड़े अपने start करके रखे है तो उस case में warning light warning sound सुनाई नहीं देगा लेकिन गाड़ी करने से पहले ही आपने seatbelt लगाया है और during गाड़ी चलते समय अपने seatbelt हटाया उके अनफस्टन किया तो इन डाट केस उन्हीं warning light warning sound सुनाई आपको देने वाला तो यह थोड़ा ग्लीच लग रहा है किसी भी आहलत में रहने तो अगर पीछे के बंदेने seatbelt नहीं पहना है तो आपको warning lights होती रहने चाहिए और जो sound है वो सुनाई देना चाहिए more than 20 km speed अगर आपका speed 20 km per hour का है तो एक छोटा वीडियो दोस्तों में आपके लिए बनाया है वर्ना के ऊपर seatbelt के ऊपर और seatbelt warning lights warning sounds के ऊपर बहुत सारे गाड़ियों में अब rear passenger के लिए seatbelts आते है आने लगे है दोस्तों वर्ना के लेटेस्ट एक्जमपल दिया मैंने कोई भी क्यारी है नीचे comment box में पूछ लेना seatbelt का बहुत ज्यादा benefit है यह आपको सेफ रखता है किसी भी accident में और आपको अगर आपने seatbelt नहीं पेना तो आपके airbags ओपन नहीं होंगे तो अगर आपने seatbelt नहीं पेना तो आपकी दर उदर फेके जाओगे गाड़ी की अंदर तो उसके हो जैसे दोस्तो तो थैंक यू सो मच फर वाचिंग इस वीडियो और मिलते नेक्स वीडियो में बाबाई